आलसी कथा ये एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है जो हमें ये शिक्षा देती है कि हमें आलस नहीं करना चाहिए। क्यों? कि आलस मनुष्य का प्रथम शत्रु है, दूसरा शत्रु क्रोध है। तो इस प्रकार से मनुष्य के कई शत्रु हैं, अहंकार भी मनुष्य का शत्रु है, परंतु आलस सबसे बड़ा शत्रु है। आलसी व्यक्ति अपने जीवन में कुछ कर नहीं सकता, भले ही भूखा ही मर जाए, लेकिन कुछ कर नहीं पाता है। तो एक आलसी इसी प्रकार से सोता रहता था मजे से, रात दिन सोना, खा लेना, पी लेना, सो जाना, कुछ करता नहीं था। एक बार एक महात्मा जी आए, कहने लगे, लो भाई ये पारस पत्थर है, इसमें गुण है, इसे तुम लोहे से छुआ दोगे सोना बन जाएगा। इस प्रकार तुम कितना ही सोना बना सकते हो। अगर तुम रेल की पटरी से भी छुआ दोगे तो वहाँ से वहाँ तक पूरे हिंदुस्तान में सोना ही सोना दिखाई देगा। और लोहे की चीज़ें ला ला कर, गाटर है और लोहा है, बाट हैं, तुम्हारे घर में जो भी चीज़ें लोहे की छुआते रहो, पत्थर बन, वो सोना बन जाएगा। ये पारस पत्थर है। तो पारस पत्थर के बारे में पुरानी किंवदंती है कि पारस पत्थरी गढ़ महोबे में लोहो छूत स्वर्ण बन जाए और कट कट लट्ठा बने असरफी बिकने देश विदेशों जाए। मतलब ये है कि पारस पत्थर से सोना बनाया जा सकता है, ऐसी एक किंवदंती है। तो वो आलसी व्यक्ति को पत्थर देकर एक महात्मा जी चले गए। बोले, भाई इससे सोना बना लेना, तेरी ज़िंदगी आराम से कट जाएगी। महात्मा चले गए, परंतु पड़ा ही रहा। अरे फिर बना लेंगे, फिर बना लेंगे, अरे कल बना लेंगे, अरे परसों बना लेंगे, अरे क्या जल्दी है, घर का कोना कोना सोने से भर जाएगा। और वो इस प्रकार से सोचता सोचता उसे कई महीने हो गए और उसने कुछ नहीं किया। आखिर एक दिन महात्मा आए, बोले, ला भाई मेरा पत्थर दे दो। उसने दे दिया, महात्मा तुरंत चले गए और वो रोता ही रह गया। तभी एक विद्वान ने कहा है कवित रूप में कि एक आलसी सोता रहता निस दिन पांव पसारे, एक आलसी सोता रहता निस दिन पांव पसारे, एक दिवस को एक महात्मा उसके द्वार पधारे। और ये बोले, और ये बोले, लो पारस पत्थर अपने घर रख लेना, लोहा लाकर छू दो इससे सोने से घर बनने बन लेना। इतना कहकर गए महात्मा, महात्मा चले गए। इतना कहकर गए महात्मा, पर्व है हिला न डोला, पड़ा पड़ा ही अपने मन में आलस में ही बोला। इतनी जल्दी क्या है, अरे इतनी जल्दी क्या है, और किसी दिन सोना बन जाएगा, फिर तो घर का कोना कोना सोने से भर जाएगा।
वो सोचता विचार करता रहा आलस में, उसने किया कुछ नहीं। यही सोचता रहा आलसी, यही सोचता रहा आलसी बीते दिन बहुतेरे, और महात्मा आधम के फिर एक दिन बड़े सवेरे। तुरंत आलसी से ये बोले, तुरंत आलसी से ये बोले, चटपट पत्थर लाना, और पैरों पर गिर पड़ा आलसी फिर किंतु न साधु माना। साधु तुरंत चल दिया वहां से, उसने समय न खोया, और आलसी फूट फूट कर निज आलस पर रोया। तो दोस्तों, आलस से बुरी कोई बला नहीं, आलस से बुरी बला है, इसे त्याग दीजिए। अनुशासन का जीवन श्रेष्ठ होता है, परिश्रमी का जीवन श्रेष्ठ होता है, कर्म भी श्रेष्ठ होता है, और आलस सबसे बुरा होता है। इसलिए आलस को त्याग करके कर्म अपनाएं, श्रम अपनाएं, अनुशासन से जीवन जिएं। जो जितना श्रम करेगा उतना अधिक प्राप्ति करेगा। जय हिंद, जय भारत।